हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको समयरिटन गर्ल ये 2004 की ड्रामा कॉरियन मुवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ इस मुवी में दो फ्रेंड्स को यूरोप जाना होता है इनके पास पुरे पैसन नहीं होते है तो एक फ्रेंड डिसाइड करती है कि वो प्रोस्टियूशन करेगी दूसरी फ्रेंड भी इसके लिए से मदद करने वाले होती है अब मुवी में टान आता है और सब कोच बतल जा यहाँ पर जेयंग अपने future client से बात करी होती है, यह इसके साथ सोने वाली है, तो पैसे वेगरा यह सब decide करते है। यूजिन और जेयंग यह दोनों अच्छी friends होती है, इन दोनों को मिलकर यूरोप जाना होता है, इसके लिए इने पैसे चाही होती है, इसी वज़े से जेयंग प्रोस्टूशन में जा रही होती है, यह खुदी online client ढून लेती है, यूजिन जेयंग को मदद करती है, उसका make-up देती थी, कि अब उसे God पर बिली होने लग जाता था, जेयंग को भी यूजिन इसी नाम से पुकारे, इससा लग रहा होता है, जेयंग को भी वसुमित्रा की तरह ही बनना है, एक जगा पर जाकर यह दोनों client का wait करती है, फिर जेयंग का client आता है, और यह दोनों hotel में चले जाते है, यूजिन का पास एक diary होती है, इसमें client के नाम नंबर होते है, और इनके पास अब कितने पैसे आ चुके है, इस सब का हिसाब होता है, जेयंग अपने client के पास जाती है, और यूजिन को अगली building से वेव करती है, थोड़ी देर माद यूजिन को दिखता है कि पुल करते हैं कि एक का ही plan ticket के पैसे इनके पास है, जेयंग कहती है कि अगर मैं उसे बात नहीं करूंगी, तो मैं सही से connection नहीं बना पाऊंगी, मैं इस सिर्फ पैसो के लिए कर रही हो, ऐसा मुझे लगेगा, जो भी time जेयंग अपने client के साथ गुजार दिये, उसमें उसे real connection करना होता है, हमने देखा है कि उसे वसुमित्रा की तरह ही बनना होता है, यूजिन फिर जेयंग को बात रूम में लेकर जाती है, उसे साफ करती है, जेयंग कहती कि अब बस हो गया, यूजिन कहती कि वो बहुत ही घटी आदमी है, तो मैं सही से मुझे साफ करना है, यूज अपने फादर के साथ अकेली रहती है सुबा जब वो उड़ती है तो उसके फादर उसके लिए breakfast वगरा बना कर लाते है यूजिन को उठाने के लिए music लगाते है उसके headphone उसके कान में लगा देते है यूजिन से उसके फादर बहुत ही प्यार करते है यूजिन की मदर पहले ही गुजर गई है फादर यूजिन को जब स्कूल में छोडने के लिए जाते है तो पूरे वर्ल्ड में से अलग-अलग स्टोरिस उसे सुनाते है यूजिन इतना ध्यान नहीं देते फिर भी यह सुनाते है इस बार यूजिन और जैंग मिलती है तो यूजिन कहती है कि मुझे बहुत ही अलग लग लग रहा है जैंग कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे तो सब कुछ सही लग रहा है यूजिन कहती है कि मैं सब पैसे समालती हूँ और तुम्हें इस सब करना पड़ता है जेंग कहती है प्लीज ऐसा मत सोचो फिरिसे हम इस बारे में बात नहीं करेंगे यूजिन कहती है कि इस बार उससे तुम बात मत करना ये एक जगा पर क्लाइंट से मिलते हैं और जेंग उसके साथ काड़ी में इंटिमेट हो जाती है जब हो जाता है तो एक लाइंट यूजिन के पास भी आता है जेंग कहती है कि ये हमें लंज के लिए लेकर जाना चाता है यूजिन इसके लिए मना करते थी है जेंग को जल्दी से कार से बाहर निकलने के लिए पोल दिये ये क्लाइन कहता है कि ऐसा क्यों कर रही हो यूजिन मान ने रही होती इस क्लाइन को ज़रा बुरा रगता है क्या है मेरे वज़े से कर रही हो यूजिन कहती है कि अब तुम मुझ पर भी लाइन मत मरो इस क्लायन को यहाँ से भगा देती है जेंग फिर यूजिन से कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया वो एक अच्छा आदमी था वो एक म्यूजिशियन था यूजिन कहती है कि वो एक घटी आदमी था यूजिन जब इस बार इसे क्लीन कर रही होती तो कहती है कि मुझे दूसरा आदमी तुम्हें कोई टच करे है ये अच्छा नहीं लगता यूजिन जेयन से बहुत प्यार करती है उसे लग रहा था कि जेयन उस म्यूजिशियन से प्यार करने लग गई है इसके बाद ये दूनों एक दूसरे को किस करती है ये हमें दिखता है ये दूनों स्कूल के बाद एक शॉप में जाते है वाइक मशिन होता है जिसमें अपनी फोटो निकाल सकते है यहाँ बर यह दोनों इंडियन्स की तरह कपड़े पहन कर फोटो निकालना जाती है और यह फोटो निकालती भी है एक्चुल में पठानी लग रहा है पर ठीक है इसके बाद हम फिर से देखते हैं कि जेयंग फिर से एक लाइन के साथ है यह बिल्डिंग में है और यूजिन उसपन नजर रख रही है अचानक से यहाँ पुलीस आ जाते है पर इस बिल्डिंग में अब एसकेप करने के लिए कोई भी रास्ता नहीं होता जेयंग के रुप में पुलीस फोट जाते है पर जेयं को पगड़नी जाना होता यह खिड़के के उपर खड़ी हो जाती है पर होस्पिटल ले कर जाती है होस्पिटल में उस पर हिलाज स्टार्ट हो जाता है पर डॉक्टर कहते है इसके पैरेंट्स को तुम बुलाना चाहिए यूजीन के पास इसके पैरेंट्स को कोई भी नमबर विगरा नहीं होता इसके डायरी वो चेक करती है पर कोई भी उसे नहीं मिलता यूजीन शावर में जाती है और सब बलड विगरा पोचती है इस शावर में ही वो रोने लग जाती है वो आपने आपको ही ब्लेम कर रही है यह जब जेंग के पास आती है तो जेंग अब जरा होश में है और उसकी ट्रीटमेंट हो चुकी है जेंग यूजीन से कहती है कि प्लीज मेरे क्लायन को बुला दो जो म्यूजीशियन था जिसने उसे अच्छे से ट्रीट किया था इसे मरने से पहले उसे मिलना है यूजीन वर म्यूजीशियन को कॉल लगाती है उसे कहती है कि प्लीज यहाँ आजाओ जेंग के साथ क्या हुआ है यह सब उसे पताती है पर यह म्यूजीशियन आज काम कर रहा होता है तो इससे मिलना नहीं वाला होता जैंग कहती कि प्लीज तुम्हारा पता मुझे तो मैं वहाँ हूंगी वहाँ उसे मिलने के लिए जाती है उसे convince करना चाती है पर यह मानता नहीं यूजिन नी musician की insult की थी इसी वज़े से अब यह इसे बात नहीं करना चाता यूजिन को मालूम है यह musician उसे चाहता था इसी वज़े से अब अपने आपको वह उसे सोब देती है यह दोनों intimate हो जाते है और इसके बाद यह देयंग के पास जाने वाले होते है यह hospital पहुशते है पर इने देर हो चुकी होती है देयंग मर गही होती है मरने के बाद भी इसके चेहरे पर smile ही होती है यूजिन रो रो कर बुरा हाल करते थी है थोड़ी दिन गुजर जाते है यूजिन ने जो सब पैसे कमाये थे इससे वो देखती है यह diary और वैसे लेती है और इसे जलाने की कोशिश करती है इसके mind में idea आता है और अमना mind यह change कर लेती है इसे लगता है कि जैंग ने यह सब पैसे लिए है अगर यह बैसे उसके client को फिर से वापस कर देगी तो यह prostitution नहीं माना जाएगा जैंग सचमुश में इन सब लोगों से connection मनाना चाहती थी अगर उसने यह कर दिया तो उसे शान्दी लग सकती है यूजिन अपने आपको यह blame करती है तो उसे लगता है कि यह करना सही हो सकता है यह model में जाती है और client को बलाती है client जब इसके साथ intimate हो जाता है तो बहुत ही खोश होता है इस client को यह jayang की तरह ही लगती है यह कहती है कि jayang मर चुकी है और इसके बाद इस client को सब पैसे वापस कर देती है इसके बाद हमें दिखता है कि एक दूसरे client के पास भी आई हुई है यह client भी बहुत ही खोश हो जाता है इस पर बिल्यू नहीं हो पाता है उजन जेस होटल में होती है उसके opposite होटल में ही उसके father आते है वह एक murder हो जुका होजा है इसके फादर जब खिड की से देखते है तो यह जन एक client के साथ होती है इनहीं इस पर billi app नहीं हो पाता यूजिन वहाँ से चली जाती है और उसका जो client था इसका पीछा उसके father करते है इस client को रस्ते में रोक लेते है father कहते है कि अब मैं तुमसे कुछ questions पूछूँगा अगर तुमने मुझे सही से answer नहीं दिया तो मैं तुम्हें punch करूँगा यह कहते है कि तुम अब कहा थे यह पहले बोलने रहा होता तो कहता है कि एक लटकी के साथ होटल में था father कहता है कि उसकी age क्या थी यह आदमी उसे बोलने रहा होता तो father इसे बहुत मारते है यह client कहता है कि तुम हो कौन फादर कहते यह तुम्हें नहीं पता कि मैं कौन हो सकता हूँ कि क्लाइन फिर अंदाजा कर लेता है और वहाँ से चला जाता है रात में हमने दिखता है कि फादर यूजिन की रूम में आये हुए होते हैं और उसे देखकर सोच रहे होते हैं कि इसने ऐसा क्यों किया होगा। यूजिन को फादर जब स्कूल में छोड़ने के लिए जा रहे होते हैं तो आज जिस तरह से वामेशा से स्टोरी सुनाते हैं वैसे सुना नहीं रहे होते। योजन कहती है कि आज क्यों नहीं सुना रहे हैं, उसके फादर कहती है कि तुम सुनती कहा हो, यह कहती है मैं सुनती हूँ, प्रीज मुझे सुनाओ, यह फादर कहती है कि तीन फ्रेंड्स थी, वो फॉरेस्ट में गई तो उन्हें मदव मेरी देखी थी, उनके लाइट में इ इस मूवी का एक बहुत अच्छा प्लॉट पॉइंट है आज फादर अपने जॉब पर नहीं जाने वाले होते हैं यह स्कुल के बहारी खड़े होते हैं और यूजिन कहा जा रही है इस पर वो नज़र रख रहे होते हैं यूजिन एक मॉडल पर जाती है और अपने एक लाइ से चले जाओ यह आदमी मी समझ जाता है कि एक कुछ डेंजरस है और वहां से निकल जाता है रात में फादर अपने फ्रेंड के साथ एक होटेल में आये हुए होते हैं वहाँ पर कुछ लड़किया होती है यह लड़किया यूजिन की ही एज की होती है इसका जो पार्टनर ह करता है यह इस लड़कियों पर लाइन मारने लग जाता है इनसे वह बातशित करता है और उन्हें वह ड्रिंक आफर करता है इन लड़कियों के बॉइफ्रेंड सिर वहा थे यह लड़किया इसकी कंप्रेंड उनके पास करती है यह लड़किया कहते है कि एक परवर्ट है उ काज बहुत ही silent silent ही थे और अपने friend को भी इन्होंने slap किया है दूसरे दिन भी Eugene का पीछा उसके father करते है इस बार एक client के साथ खेत में आती है वहाँ पर बड़े से पत्तर father उठाते है और गाड़ी का काज फोड़ते है Eugene और client दोनों डर जाते है और वहाँ से निकल जाते है इस client का पीछा father करते है और next दिन उससे मिलते है यह उससे cigarette मांगते है और कहते है क्यों तुम्हें आगे तक lift दे सकता हूँ याद में कहते है कि मैं यही रहता हूँ कोई जरूरत नहीं है याद में चलने लग जाता है तो आप में अपनी balcony से देखता है तो इसका कौन सा flat है यह भी उससे दिख जाता है फादर फिर इसकी घर में आ जाते है यह अपनी family के साथ dinner कर रहा होता है इसमें इसकी बेटी भी होती है जो यूजिन के ही age की होती है फादर इससे मारने लग जाता है family कहती है तुम इससे क्य इससे jump मार कर खुद कुशी कर लेता है नेक्स दिन फिर से यूजिन अपने client के साथ होती है उसके father उसका पीछा करे होते है इस बार traffic में father first जाते है यूजिन आगी चली जाती है जिस आदमी के वज़े से traffic हुई होती है father इसे बहुत मारते है यूजिन जहाँ पर गई होती है वहाँ जब father पहुचते है तो अपने client के साथ intimate हो चुकी होती है इसके बाद एक client toilet में जाता है तो उसके पीछे father चले जाते है फादर को अब बहुत ही गुसा आ जाता है और इस client को मार मार कर उसका murder वो कर देते है यूजिन को थोड़ी देर में लगता है कि कुछ पैक कर रहे होते है फादर के या धे है फादर के घ्रेव के हम विजिट कर कर दे मधर के जो camera है एक mountain मांटन पर है वहाँ जाना जाते है सब फूड वेगरा पैक कर लेते हैं और वहाँ चले जाते हैं यहाँ पर आकर फादर रोने लग जाते हैं उन्हें बहुत बच्ता होता है फादर फूड खाते हैं पर उल्टी कर देते हैं कार में माउंडर उतरते उतरते एक जगा ये कार टकरा जाती है और हो धस जाती है फादर बहुत ही कोजिश करते है इस कार को निकालने के लिए पर ये निकालने पाते है ये ठक कर ये ही सो जाते है यूजिन बहार निकलती है सब पत्थर वेगरा चाक किया लगाती है गाड़ी अब यहां से निकल जाती है अब साम हो चुकी है और यह बहुत दूर है तो वे घर नहीं जा सकते एक जगा पर यह रात के लिए रुखने वाले होते है जिस जगा पर रुखते है वह एक बुड़ा आदमी होते है इनके लिए खाना अगरा लेकर आता है रात में फादर फिर से यूजिन को स्टोरी सुना थे आधी रात हो जाती है और फादर देखते है यूजिन के पास नहीं है यूजिन बाहर बेटी हुई होती है और वो रो रही होती है उसने जो सब किया है इसके फादर को पता है ये उसे मालूम है ये दोनों घर जाते वक्त एक शौप पर उखते है फादर अंदर होते है तो यूजिन गाड़ी की स्टीरिंग देखने लग जाती है गाड़ी चलाते कैसे है ये उसे बहुत ही क्यूरेस इटी होती है फादर आते हैं तो कहते हैं कि तुम अब गाड़ी चलाओ, तुम्हें कर सकती हो, यूजिन डर रही होती है, यूजिन रस्ते में सो जाती है, तो फादर उसे एक रिवर के बाज लेकर आते हैं, यहाँ पर आकर वो पुलिस को कॉल कर देते हैं, इन्होंने मर्डर किया है, यह उन्होंने confess कर दिया है, यूजिन जब उठती है, तो उसके फादर उसे कहीं नहीं दिखते हैं, यूजिन जब आगे जाते हैं, तो उसके फादर उसे पीछे से आकर मार देते हैं, और अभी कार देते हैं, यह जो सब है, यह उसका सपना ही था, यह जब सच्चूच में अब मैं तुम्हें हैप नहीं करने वाला इसके बाद पुलिस की गाड़ी वहा जाती है और फादर को लेकर चली जाती है यूजिन को खुद से गाड़ी से अब घर जाना पड़ेगा मुवी के बीच में फादर ने यूजिन को स्टोरी सुनाए थी जिसमें लड़कियों को ल पुलिए थी और ने सब कुछ पता चल गया था जब वह इस रिवर के पास आये तो थोटा सा रस्ता फादर ने उसे बना कर दिया पैरन्स हमारे लिए हमेशा सही ही चाते है थोटा सा रस्ता हमें हो देते है और इसके बाद गिर समल कर इस रस्ते पर चलना यह हमारे अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजेएगा मैं बहुत सारी मुरीज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दिजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मर भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मुरी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया